So hello guys, welcome to Ultimate Success Online Tutorial. मैं हूं अभिषेक और आज हम लोग करने जा रहे हैं simple interest and compound interest का लेक्चर नंबर 3। जो लोग ये लेक्चर पहली बार देख रहे हैं उन लोगों को मैं बोलना चाहता हूं कि इससे पहले हम लोग SI and CI का लेक्चर 1 एंड लेक्चर 2 कंप्लीट कर चुके हैं। तो पहले जाके 1 एंड 2 लेक्चर देखिए, उसके बाद आके ये वाला लेक्चर देखना, ठीक है। और मैं जो आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि आप लोगों को मैं इतना अच्छी तरह से ये चैप्टर कराऊंगा कि आप लोगों को बुक्स खोलने की भी जरूरत नहीं पड़ेगा। तो लेक्चर को अच्छी तरह से देखिए और मेरे साथ बने रहिए, ठीक है। और जो लोग चैनल में नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि आप लोग कोई भी लेक्चर मिस ना करें। और मैं जो प्रॉमिस किया हूं मैं आप लोगों को जरूर निभाऊंगा। सिर्फ हम लोग को फॉलो करते रहना। और नीचे हम लोग का टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी दिया हुआ है, प्लीज जाके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और कोई भी डाउट होगा तो मैं आपके लिए हुई। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो चलिए क्वेश्चन को हम लोग एक साथ पढ़ लेते हैं। Mohan lent some amount of money at 9% simple interest and an equal amount of money at 10% simple interest each for 2 years. If the total interest was rupees 760, what amount was lent in each case? What amount was lent in each case? ठीक है, तो सुनिए क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, तो एक साथ समझ लेते हैं। Mohan lent some amount of money at 9% simple interest. ठीक है, मोहन ने क्या किया, कुछ मनी दिया, मेरे को पता नहीं है, मैं मान लेता हूं कि एक्स मनी दिया, ठीक है। मोहन ने क्या किया, एक्स मनी दिया, ठीक है। जो मनी मोहन ने दिया तो वो मनी क्या था, मोहन के पास था। The amount which I है वो क्या हो जाता है, प्रिंसिपल हो जाता है। तो मोहन के पास जो पैसा था, कुछ अमाउंट ऑफ मनी मैं मान लिया, जो अमाउंट ऑफ मनी है वो एक्स है। उसने क्या किया, 9% सिंपल इंटरेस्ट में किसी को लेंड किया, किसी को उधारी दिया, ठीक है। इतना पैसा मोहन ने क्या किया, 9% सिंपल इंटरेस्ट में किसी को उधारी दिया। फिर से क्या किया, and an equal amount of money at 10% simple interest. फिर से मोहन क्या किया, पहले जितना पैसा दिया था उतना ही पैसा किसी और एक इंसान को दे दिया, ठीक है। पहले क्या माना था, पहले जो पैसा था एक्स, अब क्या लिखा है, इक्वल अमाउंट ऑफ मनी, मतलब पहले जो दिया था सेकंड टाइम भी उतना ही दिया। मतलब पहले अगर एक्स दिया था तो सेकंड टाइम कितना देगा, एक्स ही देगा। कितने ब्याज के रेट में दिया, 10% सिंपल इंटरेस्ट के रेट में दिया। और कितने साल के लिए, कितने साल के लिए दिया, ईच फॉर 2 इयर्स, दोनों के लिए, इसके लिए एंड इसके लिए कितने साल के लिए पैसा दिया, 2 साल के दिया। कितने साल के लिए पैसा दिया, 2 साल के लिए दिया।
पहले के लिए भी 2 साल के लिए दिया, दूसरे के लिए भी 2 साल के लिए दिया। अब नेक्स्ट, इतना तक I hope आपको समझ में आ गया। अब नेक्स्ट लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। If the total interest was rupees 760, क्या बोल रहे दोनों मिला के, क्या बोल रहा है दोनों मिला के, टोटल इंटरेस्ट मतलब क्या है, टोटल सिंपल इंटरेस्ट क्या है, अच्छी तरह से बोले टोटल सिंपल इंटरेस्ट क्या बोल रहा है, अगर टोटल सिंपल इंटरेस्ट है रुपीज 760 तो टोटल सिंपल इंटरेस्ट का मतलब क्या है, दोनों को मिला के, अगर हम लोग दोनों को ऐड करेंगे, अगर हम लोग दोनों के एसआई को ऐड करेंगे, समझ में आ रहा है, टोटल इंटरेस्ट बोला टोटल एक साथ, तो अगर हम लोग दोनों का सिंपल इंटरेस्ट ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, क्या है 760। तो amount which was lent in each case, amount which was lent in each case, confuse मत हो जाना, क्वेश्चन को समझो, अमाउंट देखा तो अमाउंट मत निकाल देना, ये क्वेश्चन का ट्रिक्स है। What amount was lent, कितना पैसा दिया गया था, तो क्या पूछ रहा है, प्रिंसिपल के बारे में पूछ रहा है, मतलब एक्स का वैल्यू पूछ रहा है कि कितना पैसा दिया गया था। अमाउंट लिखा हुआ है मतलब ये मत सोच लेना कि आपको अमाउंट निकालना है, क्वेश्चन को अच्छी तरह से पढ़ो। क्या बोला, what amount was lent in each case, कितना पैसा दिया गया था, ठीक है। हमें ये नहीं पूछा कि लास्ट में आखिर में कितना अमाउंट मिला इंटरेस्ट लगने के बाद, ये नहीं पूछा है। हमें क्या पूछा है, what amount was lent in each case, कितना पैसा दिया गया था, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, एक्स का वैल्यू निकालना है। इतना तक समझ में आ गया। दो सिंपल इंटरेस्ट मिला के क्या हो रहा है, 760। तो मैं मान लेता हूं ये SI1 है, ये SI2 है, ठीक है। तो SI1 plus SI2 is equal to क्या है, 760। क्यों है, क्योंकि टोटल इंटरेस्ट बोला है, मतलब दोनों को मिला के जो टोटल सिंपल इंटरेस्ट मिल रहा है कितना मिल रहा है, 760। इंटरेस्ट देख के कंफ्यूज मत हो जाना, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा तो परसेंटेज में रहेगा, अगर वैल्यू दिया रहेगा तो सोच लेना वो सिंपल इंटरेस्ट है, और कंपाउंड दिया रहेगा तो compound interest है, और सिंपल इंटरेस्ट दिया रहेगा तो सिंपल इंटरेस्ट है, ठीक है। तो चलिए इतना तक समझ में आ गया। तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, P into R into T। मैं डायरेक्ट वैल्यू लिखता हूं, P के जगह पे क्या लिखूंगा, प्रिंसिपल क्या है हमारे लिए, क्या माना है X, plus R क्या है पहले के लिए रेट क्या है 9, टाइम क्या है दोनों के लिए 2 इयर्स है, सॉरी ये प्लस क्यों लिख दिया, X into 9 into T क्या है 2 डिवाइड बाई 100 प्लस दूसरा केस में क्या है, प्रिंसिपल तो सेम है दोनों केस में क्योंकि इक्वल अमाउंट ऑफ मनी बोला है, तो x into rate क्या है 10 इंटू 2, टाइम भी दोनों के लिए सेम है, बाई क्या है 100 is equal to है 760। तो इसको इक्वेट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, प्रिंसिपल, x का वैल्यू तो प्रिंसिपल है ना, तो x का वैल्यू आप लोग निकाल लीजिए, आंसर मिल जाएगा। तो मैं सॉल्व कर देता हूं, तो एलसीएम लेंगे तो 100, ठीक है, 2 into 9 18x plus 20x, ठीक है, 760, तो 18x plus 20x क्या होता है 38x, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट करता हूँ x is equal to क्या होगा, ये क्या होगा मैं बोल रहा हूँ 38x by 100 is equal to 760। तो x is equal to क्या होगा, cross multiply 760 into 100 divide by 38, ठीक है। तो 38 into 2 into 6 20, ठीक है। तो x is equal to क्या होगा, प्रिंसिपल क्या होगा 2000, ठीक है। So the amount which was lent in each case क्या होगा, amount which was lent in each case will be rupees 2000, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बिल्कुल पहले वाले क्वेश्चन की तरह है। तो सबसे पहले खुद ट्राई करना, उसके बाद मेरा सोल्यूशन देखना। तो चलिए क्वेश्चन को एक साथ पढ़ लेते हैं। The simple interest on rupees 400 for 5 years together with that on rupees 600 for 4 years adds up to rupees 132. The rate being same in both the cases, find the rate percent. पहले वाला क्वेश्चन में क्या बोला था, प्रिंसिपल निकालने, इस बार क्या बोला, रेट निकालने। बहुत आसान है। तो क्या बोला था, simple interest on rupees 400 for 5 years together with, एक साथ हो रहा है किसके साथ, rupees 600 for 4 years adds up to, दोनों मिलके ऐड होकर क्या हो रहा है 132। तो क्या बोल रहा है, simple interest 1 plus simple interest 2, दोनों मिलके SIMPLE INTEREST क्या बन रहा है 132। तो पहले केस में क्या हो रहा है, पहले केस में क्या है, समझ में आया ना, ये पहला केस है। पहले केस में 400 है, ठीक है, प्रिंसिपल है, क्या बोल रहा है, किसके ऊपर SIMPLE INTEREST लग रहा है पहले केस में। पहला केस कब तक है, इधर से लेके इधर तक, ठीक है, ये पहला केस है। उसके बाद टुगेदर हो रहा है एक साथ मिलके, फिर आ रहा है दूसरा केस, और दोनों मिलके ऐड होके क्या हो रहा है 132। पहला केस टुगेदर एक साथ आके दूसरा केस मिलके बन रहा है 132। समझ में आ गया। तो पहले क्या बोला है, SIMPLE INTEREST कहाँ पे लग रहा है, 400 के ऊपर लग रहा है। तो 400 क्या है हमारे लिए, प्रिंसिपल है। कितने साल के लिए लग रहा है, 5 इयर्स के लिए लग रहा है, ठीक है। एंड दूसरा केस में क्या हो रहा है, 600 के ऊपर SIMPLE INTEREST लग रहा है, ठीक है, कितने टाइम के लिए, 4 साल के लिए। और हमें और एक चीज क्या बोला है, rate being the same in both the cases, दोनों केस में रेट सेम रहेगा, ठीक है, रेट मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम रहेगा। तो हमें क्या बोला है, रेट परसेंट को निकालना, क्योंकि हमें प्रिंसिपल पता है कितने साल के लिए लग रहा है पता है, बट रेट परसेंट तो पता नहीं है ना, तो वो तो निकालना पड़ेगा ना। हमें पता है कि 2 साल के, सॉरी, हमें पता है कि दोनों का SIMPLE INTEREST मिला के इतना आ रहा है, कितने साल के लिए दोनों का SIMPLE INTEREST हो रहा है सब पता है, बट हमें क्या पता नहीं है, रेट परसेंट पता नहीं है। समझ में आया, हमें क्या पता नहीं है, रेट परसेंट पता नहीं है, तो रेट परसेंट निकालना तो पड़ेगा ना। तो चलिए, तो पहले वाला केस क्या है, प्रिंसिपल 400 है, इंटू are, दोनों केस में क्या बोला है, आर सेम है, ठीक है, तो मैं दोनों केस के लिए आर को आर मान लिया। इंटू टाइम क्या है, पहले केस में कितने साल के लिए लग रहा है, 5 साल के लिए लग रहा है, डिवाइड बाई 100 प्लस, क्योंकि दोनों मिलके ऐड हो रहा है, प्लस क्या होगा, सेकंड केस क्या है, 600 इंटू are, क्योंकि रेट तो दोनों केस में सेम है, कितना टाइम के लिए लग रहा है, 4 साल, बाई 100 is equal to कितना है बोलो, 132, ठीक है। तो 0 0 cancel out, 0 0 cancel out, 0 0 cancel out, ठीक है। तो 5 इंटू 4 क्या होता है, 20 are plus 6 into 4 क्या होता है बोलिए, 24 are is equal to क्या होगा आपका, मेरे को बोलिए तो 132। तो 20 are plus 24 are क्या होता है, 20 are plus 24 are क्या होता है, 44 r is equal to 132। तो r is equal to 132 by 44, ठीक है। तो 3 इंटू 4 12 3। तो हमारा रेट परसेंट क्या निकल गया, 3%। I hope आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया। तो क्या बोला था हमें, रेट परसेंट निकालने के लिए बोला था, तो रेट परसेंट कितना निकला, 3%। तो चलिए और क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। On a certain sum 1/3 is invested at 3%, 1/6 at 6% and the rest at 8%. If the simple interest for 2 years from all this investment amounts to rupees 600, find the original sum. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना। क्या बोला है, on a certain sum, on a certain sum, certain sum मतलब क्या है, प्रिंसिपल, ठीक है। तो मैं मान लेता हूँ जो सर्टेन सम है, जो प्रिंसिपल है वो है P, ठीक है। तो क्या मान लिया मैं, जो ऑन ए सर्टेन सम बोले ना, कुछ तो सम है ना, उस वो क्या है, वो है प्रिंसिपल, तो उसको मैं मान लिया कि P है। उसमें से क्या हुआ, 1/3 is invested at 3%, तो इसमें से क्या हुआ, 1/3 P, तो P में से 1/3 गया मतलब क्या होगा, 1/3 P कितने परसेंट में इन्वेस्ट हुआ, 3% के रेट में इन्वेस्ट हुआ। समझ में आया? एक सर्टेन सम था जिसको मैं मान लिया P, उसमें से 1/3 इन्वेस्ट हुआ कितने में, 3% में। नेक्स्ट उसमें से इस P में से 1/6 इन्वेस्ट हुआ 6% में, ठीक है। तो 1/6 मतलब क्या, 1/6 ऑफ P, मतलब 1/6 P कितने में इन्वेस्ट हुआ, 6% में, एंड रेस्ट एट 8%, और जितना बाकी है, जितना बचा हुआ है वो कितने में इन्वेस्ट हुआ, 8% में। तो बाकी कितना है कैसे पता चलेगा, तो बाकी कितना है मतलब P के साथ इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमें बाकी मिल जाएगा कि कितना बाकी है, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर है? आपके पास 10 चॉकलेट है, आपके भाई आपसे 2 चॉकलेट ले लिए, आपकी बहन आपसे 5 चॉकलेट ले लिए, और रेस्ट आपके पास बचा रहेगा, तो कितना बचा रहेगा, 10 माइनस 5 प्लस 2 मतलब 10 माइनस 7 होता है क्या 3। सिमिलरली तो क्या बचा है, तो p minus क्या करेंगे, p minus 1/3p plus 1/6p, ठीक है। ये जिन लोगों को पता नहीं उन लोगों के लिए बोल रहा हूं। P के सामने कुछ नहीं मतलब क्या 1p minus क्या है 6, 3 इंटू 2 6, ठीक है, प्लस 1p, मतलब p minus क्या है, ये आपको करके दिखा रहा हूं, एग्जाम में देख के आपको आ जाना चाहिए, ठीक है। 3p by 2 3p 6 1/2, तो p minus क्या हो गया 1/2p, तो क्या है 2, तो 2p minus 1p क्या होता है 1/2p, तो रेस्ट कितना है 1/2p। कितना परसेंट के लिए, कितने परसेंट में मतलब इन्वेस्ट, कितना रेट में इन्वेस्ट किया, 8% के रेट में इन्वेस्ट किया। समझ में आया? ये आपको देख के पता होना चाहिए कि कितना हो रहा है, कितना रिमेनिंग है, ठीक है। ये आपको दिखा दिया कि कैसे ये 1/2p आ रहा है। I hope ये वाला पोर्शन आपको समझ में आ गया होगा। तो इतना तक आपको समझ में आ गया। अब क्या बोला है, if the simple interest for 2 years for all this investment amounts to ₹600, तो क्या बोला है, ये जो तीनों का जो इन्वेस्टमेंट है ये कितने साल के लिए किया गया है, 2 इयर्स के लिए किया गया है। क्या बोला, ये जो तीनों का जो इन्वेस्टमेंट है ये कितने साल के लिए किया गया है, 2 इयर्स के लिए किया गया है, 2 साल के लिए किया गया। और ये क्वेश्चन SIMPLE INTEREST का है। और तीनों मिला के जो इन्वेस्टमेंट है वो तीनों मिला के हमें क्या SIMPLE INTEREST मिल रहा है, ये जो तीनों इन्वेस्टमेंट है ना, इन्वेस्टमेंट क्यों किया जाता है, प्रॉफिट कमाने के लिए, कुछ इंटरेस्ट मिलने के लिए। जो तीनों मिला के जो इन्वेस्ट किया गया है, ये तीनों मिला के जो इंटरेस्ट मिला है, जो SIMPLE INTEREST मिला है तीनों को मिला के वो कितना है 600, मतलब this plus this plus this का SIMPLE INTEREST है 600, ठीक है। Simple interest 1 plus simple interest 2 plus simple interest 3 is equal to क्या है 600। समझ में आ गया? मतलब SIMPLE INTEREST इससे जो मिला है प्लस इससे जो मिला है प्लस इससे जो मिला है, तीनों मिला के क्या हो रहा है 600। और हमें क्या पूछा है कि फाइंड the original sum, तो ओरिजिनल सम क्या है बोलिए, P, क्योंकि हमने क्या माना है ओरिजिनल सम है हमारा P। Clear? तो अभी हम लोगों को कुछ नहीं करना है, वैल्यू बिठाना है। तो पहले में क्या होता है, SIMPLE INTEREST का फॉर्मूला क्या होता है, P into R into T। तो पहले वाले केस के लिए प्रिंसिपल क्या है 1/3P, ठीक है, क्योंकि 1/3 तो दिया है ना उसको, तो जो पैसा है उसके पास वही तो है ना। तो पहले वाले को कितना दिया 1/3P, तो पहले वाले के लिए प्रिंसिपल है 1/3P, R क्या है 3 और T क्या है, कितने साल के लिए इन्वेस्ट हुआ, 2 साल के लिए इन्वेस्ट हुआ, 2/100।
नेक्स्ट प्रिंसिपल क्या है, 1/6 into 6 6 Q rate 2 time by 100, ठीक है। यहाँ तक मैं बंद कर देता हूँ, प्लस या तो मैं पूछ ही देता हूँ एक सेकेंड, इतना तक तो आपको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। Plus 1/2p into 8q rate है into 2/100 is equal to कितना हो रहा है 600, ठीक है, क्लियर। तो 3 3 कट जाएगा, 6 6 कट जाएगा, ये सॉरी इधर p लिखना भूल गया था, 2 2 कट गया, ठीक है। तो क्या हो रहा है, 100 LCM ले लिए, 2p plus 2p, कुछ गलत होगा तो बोलना, 8p is equal to क्या है 600। I hope कि मेरा सही चल रहा है। तो 4 प्लस 8 क्या होता है 12p is equal to 600 0 0 और, ठीक है। तो हो गया 60,000। तो p is equal to क्या होगा 60,000 बाई 12, ठीक है। तो इसको अगर आप लोग सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा ₹5,000, ठीक है। आप लोग ये करके देख लेना। तो हमको क्या बोला था, ओरिजिनल सम क्या था, ओरिजिनल सम क्या है 5,000। तो इस क्वेश्चन में आपको और एक चीज पूछ सकता था कि जो पहला वाला इन्वेस्टमेंट हुआ है, जो पहले वाला है, जो पहले वाले में जो 1/3 ऑफ the sum invest हुआ था, तो उसमें प्रिंसिपल क्या है पूछ सकता था। तो क्या करना पड़ता आपको 1/3 इंटू 5,000, ठीक है। पी के जगह पे जस्ट 5,000 बिठा देना पड़ता। अगर आपको पहले वाले इंटरेस्ट में, सॉरी पहले वाले जो है, पहले वाले जो केस है, फर्स्ट केस में अगर आपको प्रिंसिपल पूछता कि पहले वाले बंदे को कितना पैसा दिया गया था, कितना पैसा दिया गया था, 1/3 ऑफ the P दिया गया था, तो क्या करते 1/3 इंटू 5,000। सिमिलरली अगर सेकंड के लिए बोला जाता तो 1/6 इंटू 5,000, और थर्ड के लिए बोलता तो क्या करते 1/2 इंटू 5,000, ठीक है। क्लियर कर दिए, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, अगर रहता है तो कमेंट करो। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। A milkman borrowed rupees 2500 from two money lenders. For one loan he paid 5% and for the other he paid 7%. The total interest paid for 2 years was rupees 275. How much did he borrowed at each rate? तो सबसे पहले आप बोलो इधर कोई इंटरेस्ट तो दिया नहीं है कि SIMPLE INTEREST है या COMPOUND INTEREST है, किससे सॉल्व करना पड़ेगा बोलो। गुड, SIMPLE INTEREST, मैंने पहले बोला है आपको, भूल मत जाना। तो अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया होगा तो क्या करना है, SIMPLE INTEREST से सॉल्व करना है। तो एक मिल्कमैन ने क्या किया, टोटल एक मिल्कमैन ने क्या किया, टोटल 2500 बोरो किया दोनों मिला के, ठीक है। कंफ्यूज मत हो जाना लैंग्वेज में, ठीक है। अगर आप बाई चांस कंफ्यूज हो भी जाते हो, बहुत लोग इंग्लिश में थोड़ा वीक होता है, वो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। इस लाइन से आप लोग को कंफ्यूज हो सकता है कुछ कुछ लोगों को। सिंपल क्वेश्चन है, ये मिल्कमैन, एक मिल्कमैन क्या किया है, बोरो किया है rupees 2500 from two money lender, ठीक है। इसका मतलब क्या है, दोनों मनी लेंडर में से मिल्कमैन ने टोटल कितना पैसा लिया, 2500। अगर ईच लिखा रहता पीछे तो पहले वाले मनी लेंडर से 2500 लिया, दूसरे वाले से भी 2500 लिया, अगर ईच लिखा रहता कि दोनों से लिया। बट इधर क्या बोला है, एक मिल्कमैन ने, अच्छी तरह से सुनिए, एक मिल्कमैन ने दो मनी लेंडर से टोटल पैसा लिया 2500। अगर कोई कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर कोई लोग सोचता है कि दोनों मनी लेंडर से अलग अलग 2500 लिया, तो इस लाइन पढ़ के आपको समझ में आ जाना चाहिए। जो लास्ट है, लास्ट लाइन क्या पूछा है, how much did he borrow at each rate, कितना वो पैसा बोरो किया है दोनों से। तभी आपको समझ आ जाना चाहिए क्यों हमें पूछ रहा है कि दोनों से कितना लिया है। जो लोग कंफ्यूज हो रहा है ना, ये मैं बात बोल रहा हूँ, जो लोग कंफ्यूज हो जाएगा पहला लाइन पढ़ के कि दोनों से अलग अलग 2500 लिया है, तो उन लोगों को ये लास्ट लाइन पढ़ के समझ में आ जाना चाहिए क्यों ये बात पूछ रहा है कि दोनों से कितना पैसा लिया है। अगर पहले ही दिया रहता तो आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। तो क्वेश्चन में क्या बोला है, एक मिल्कमैन है, दूध वाले है, उसने क्या किया है, दो मनी लेंडर के पास गया और दोनों से टोटल पैसा लिया, दोनों का पैसा मिला के टोटल पैसा लिया 2500, ठीक है। अब क्या किया, फॉर वन लोन, क्योंकि उसने तो लेंड किया, मतलब लोन के हिसाब से लेंड किया, तो एक को उसने क्या किया है, जो एक है उसको 5% के रेट में लोन पे किया और दूसरे को क्या है 7% के रेट से लोन पे किया है। और दोनों मिला के जो इंटरेस्ट आया वो क्या है, SIMPLE INTEREST. दोनों मिला के जो इंटरेस्ट आया वो कितना आया, ₹275। और कितने साल के लिए लिया था, 2 साल, 2 इयर्स के लिए लिया था, तो टाइम है 2 इयर्स। इतना तक समझ में आ गया। अब मेरे को तो पता नहीं है, मेरे को पता है क्या दोनों मनी लेंडर से दूध वाले ने टोटल पैसा लिया 2500। मेरे को तो पता नहीं ना इंडिविजुअल किससे लिया, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एजम्पशन करना पड़ेगा। तो मैं मान लेता हूं कि पहले वाले मनी लेंडर से दूध वाले ने पैसा लिया है पी, ठीक है। पहले वाले मनी लेंडर से दूध वाले ने पैसा लिया है पी, मैं मान लिया। तो दूसरे वाले से कितना लेगा, क्योंकि टोटल तो 2500 है, तो दूसरे वाले से लेगा क्या, 2500 माइनस पी। समझ में आ गया, समझ में आ गया। अगर पहले वाले से मैं मान लिया पी, तो दूसरे वाले से कितना लेगा, 2500 माइनस पी, सिंपल। तो अब तो हमारा क्वेश्चन ही हो गया, तो दोनों के केस में प्रिंसिपल मिल गया और दोनों मिला के आ रहा है 2000 सॉरी दोनों को मिला के SIMPLE INTEREST है 275। तो अभी हम लोग आराम से P का वैल्यू निकाल लेंगे, उसके बाद दोनों से कितना बोरो किया था हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये सब आप लोग एग्जाम के टाइम में मत लिखना SI1 plus SI2 is equal to 275, क्योंकि आप लोग को टाइम सेव करना है, उसी लिए जितना हो सके आप लोग जितना स्टेप स्किप कर सकते हैं स्किप कर दीजिए। तो P का है क्या वैल्यू है, P है, रेट क्या है 5 है, ठीक है, टाइम क्या है 2 है बाई 100 प्लस नेक्स्ट प्रिंसिपल क्या है 2500 माइनस P, calculation में गलत नहीं होना चाहिए, इनटू क्या है R क्या है 7 एंड टाइम क्या है 2 ईयर, दोनों के लिए 2 साल के लिए हो रहा है, ठीक है, 2 ईयर्स बोला गया है, divide by 100 is equal to क्या है 275। क्लियर। अब इसको आपको सॉल्व करना है, तो इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो 10p by 100 plus 35000 minus 14p is equal divide by 100 is equal to 275, ठीक है। तो अगर आप इस चीज़ को पूरा सॉल्व करते हैं तो आपका P का वैल्यू आएगा रुपीज़ 1875, क्योंकि ये कैलकुलेशन बड़ा होगा, जगह कम है, तो आप लोग ये सॉल्व कर लेना। कैसे करना है मैं आपको बोल देता हूँ। एलसीएम आ जाएगा तो 100 इस साइड में चला जाएगा, ठीक है। अब आपको सिंपल प्लस माइनस करना है, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करके आपका P का वैल्यू आएगा रुपीज़ 1875। ये तो एक का वैल्यू मिल गया, ये तो पहले वाले का वैल्यू मिल गया, तो दूसरे वाले का क्या है, क्योंकि हमें दोनों से कितना बोरो किया है निकालना है, तो दूसरे वाले में क्या करना पड़ेगा 2500 माइनस 1875, ठीक है। तो आपका आएगा सॉल्व करने के बाद 625। तो आपका आंसर क्या हो गया 1875, सॉरी 1875 एंड 625, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। समझ में आ गया। तो ये वाला कैलकुलेशन आप लोग कर लेना, कोई भी दिक्कत है मेरे को बोलना। मैं फिर से बोल देता हूँ क्या होगा। एलसीएम हो जाएगा तो होगा क्या 10p minus 14p plus 35,000, ठीक है, divide by 100 is equal to 275। तो माइनस 4p Plus 35,000 is equal to हो जाएगा 27,500। एकदम कैलकुलेशन बोल रहा हूँ। तो 35,000 उस साइड में चला जाएगा, तो 35,000 माइनस 27,500 होगा, और इधर माइनस माइनस, क्योंकि -4p है उस साइड में माइनस में वैल्यू आएगा तो माइनस माइनस हो जाएगा आपका प्लस। तो P is equal to जो वैल्यू आएगा डिवाइड बाई 4 कर देंगे तो आपका वैल्यू आएगा 1875, मीन्स 1875। ये आगे आपका पहला जो पैसा लेंड किया है, बट हमें क्या पूछा है, दोनों का पूछा कि दोनों मतलब दोनों मनी लेंडर से कितना पैसा लेंड किया है। तो पहले का आ गया, दूसरे में क्या करना है, P का वैल्यू मिल गया, बिठा दो, माइनस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। I hope समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पूरा सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है, तो सबसे पहले खुद ट्राई करना, उसके बाद मेरा सोल्यूशन देखना। तो चलिए, Shri Mukesh Daga has ₹6,000 with him. He invested some money at 14% per annum and the balance at 15% per annum simple interest. SI मतलब simple interest. After 2 years he got rupees 1750 as interest. Find the sum invested by him at 14% and 15% respectively. Same question है। तो क्या बोला, मुकेश दागा जो बंदा है, जो श्री मुकेश दागा, not Mukesh Daga, Shri Mukesh Daga, जो श्री मुकेश दागा नाम का जो इंसान है, उसके पास कितना पैसा है, 6,000 रुपया है, ठीक है। उसमें से वो बंदा ने क्या सोचा, मैं कुछ पैसा इन्वेस्ट कर देता हूँ। तो पहले उसने कुछ पैसा इन्वेस्ट किया 14% पर एनम में, क्या इन्वेस्ट किया मेरे को क्या पता, और जो बाकी पैसा बचा हुआ था उसने इन्वेस्ट किया क्या, 15% पर एनम में, ठीक है, सॉरी 15% पर एनम में, ठीक है, किसमें, SIMPLE INTEREST में। अब दोनों मिला के 2 साल के बाद उसको कितना मिला, मतलब कितने दिन के लिए इन्वेस्ट किया, 2 साल के लिए इन्वेस्ट किया, और 2 साल के बाद दो मिला के कितना SIMPLE INTEREST मिला, रुपीज 1750, ठीक है। तो क्या पूछा है कि उसने 14% में कितना इन्वेस्ट किया था एंड 15% में इन्वेस्ट कितना किया था, मतलब प्रिंसिपल पूछा है दोनों का, ठीक है। तो मैं मान लेता हूं कि उसने जो 14% में इन्वेस्ट किया था, क्या कितना इन्वेस्ट किया था, P invest किया था, और दूसरा में कितना इन्वेस्ट किया था, जो बचा हुआ था, जो बैलेंस है, मतलब 6000 माइनस P, कितने साल के लिए, 2 इयर्स के लिए, और दोनों मिलके SIMPLE INTEREST क्या आ रहा है, 1705, सॉरी 1750, ठीक है। तो चलो पहला SIMPLE INTEREST क्या है, P into R 14 into T 2 time 2 years है बाई 100 प्लस, क्योंकि दोनों मिला के है, 6000 माइनस पी इंटू कितना परसेंट, 15 इंटू 2 बाई 100, ठीक है, और दोनों मिला के कितना आ रहा है 1750, ठीक है। तो 100 LCM होकर डायरेक्ट मैं कर रहा हूँ, डायरेक्ट स्टेप मार रहा हूँ, ठीक है, स्टेप जंप कर रहा हूँ। 14 इंटू 2 होता है 28p, ठीक है, यह है 30, तो 30 इंटू 6 आपका आएगा 180000। क्या होगा, 15 इंटू 2 होता है 30, 30 इंटू 6 क्या होता है 3 इंटू 6 18, एक 0 आ गया पीछे और 3 0 बैठ गया, माइनस 30p by 100 होगा, क्योंकि मैं LCM अगर डायरेक्ट ले लूंगा तो क्या होगा 100। ऐसे स्टेप स्टेप स्किप किया जाता है। देखो क्या होगा, मैं डायरेक्ट LCM ले लूंगा तो क्या आएगा बाई 100। तो मैं क्या किया, डायरेक्ट 100 ना लिख के क्या किया, इसके साथ डायरेक्ट 100 को मल्टीप्लाई कर दिया, एक स्टेप में जंप कर लिया। तो अब क्या करेंगे, माइनस 2p क्यों, माइनस 30p plus 28p क्या होगा माइनस 2p, ये क्या होगा 1750 और पीछे 2 0 बैठेगा, माइनस क्या होगा 180000, ठीक है। तो क्या आएगा 2p, सो 2p Q लिखा is equal to क्या आएगा 5000। अब सीधा बोलेंगे सर माइनस का गायब कर दिया, माइनस माइनस दो साइड में माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस, तो p 5000 by 2, 22 4 25 10 0 0, ठीक है। तो जो पहला वाला ये बंदे ने, क्या नाम है, श्री मुकेश दागा, उसने पहले में पहले मतलब जो 14% का रेट में उसने कितना इन्वेस्ट किया, क्योंकि हमें पूछा है 14 में कितना इन्वेस्ट किया, 15 में कितना इन्वेस्ट किया, तो 14 में कितना इन्वेस्ट किया रुपीज 2500 एंड 15 में कितना इन्वेस्ट किया 6000 माइनस पी के जगह वैल्यू बिठा देता हूँ तो क्या आएगा 3500। तो दूसरे मतलब 15% में कितना इन्वेस्ट किया रुपीज 3500। I hope दोनों केस में आपको आंसर समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया। पिछले में मैं दिखा नहीं पाया था इसीलिए मैं इस बार दिखा दिया कि कैसे कैलकुलेशन हो रहा है, अगर किसी को भी कैलकुलेशन में दिक्कत है तो। I hope ये वाला क्वेश्चन पूरा क्लियर है। तो चलिए देख लेते हैं आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो चलिए देख लेते हैं आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। Mister Sen invested a total amount of rupees 16,500 for 2 years in two schemes A and B with the rate of simple interest 10% and 12% respectively. If the total amount of interest earned was 3,620, what was the amount invested in scheme B? Same question है, खुद ट्राई करो, खुद जाके ट्राई करो, उसके बाद वीडियो देखना, ठीक है। तो चलो दिखाई देते हैं। मिस्टर सेन नाम का एक बंदा है, उसने क्या किया, कुछ पैसा इन्वेस्ट कर दिया। कितना पैसा इन्वेस्ट किया 6,500 टोटल अमाउंट बोला है। सोच के ऐसे मत सोच लेना कि यार अमाउंट बोल रहा है, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, क्या किया है, इन्वेस्ट किया है एक अमाउंट, वो अमाउंट नहीं हो गया, वो क्या है, principal, the amount which I have, जो मेरे पास था मैंने क्या किया, इन्वेस्ट कर दिया, मतलब ये अमाउंट क्या हो गया, प्रिंसिपल। कॉन्सेप्ट क्लियर, कंफ्यूज मत हो जाना। तो मिस्टर सेन क्या किया, उसके पास इतना पैसा था उसने इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है, इतना पैसा था उसने इन्वेस्ट किया 2 साल के लिए, दो स्कीम में, एक स्कीम का नाम है ए, एक स्कीम का नाम है बी, ठीक है, और SIMPLE INTEREST में। तो पहले स्कीम में उसने कितना इन्वेस्ट किया, 10%, मतलब पहले स्कीम में उसने 10% के रेट में इन्वेस्ट किया और दूसरे स्कीम में उसने 12% के रेट में इन्वेस्ट किया, ठीक है। और दोनों मिला के उसको कितना कितना पैसा अर्न हुआ, दोनों मिला के उसको अर्न हुआ, जो इंटरेस्ट अर्न हुआ मतलब क्या है, दोनों मिला के उसको जो SIMPLE INTEREST अर्न हुआ कितना अर्न हुआ, 3620। तो कितना अमाउंट उसने स्कीम बी में इन्वेस्ट किया, तो हमें पूछा है कितना अमाउंट उसने स्कीम बी में इन्वेस्ट किया है पूछा है, ठीक है। तो मैं एक काम कर लेता हूँ, तो पहले जिसमें इन्वेस्ट किया तो उसको मैं मान लिया पी, और दूसरे वाले को क्या मानेंगे, जो रिमेनिंग है, इतना देर तक कर रहे हैं तो मैं अभी उसको समझाऊंगा नहीं, डायरेक्ट करूंगा। तो simple P into R 10 into T क्या है 2 by 100 plus simple 16, bracket के अंदर हमेशा रखना, नहीं तो आप लोग 100% कंफ्यूज हो जाओगे। बहुत स्टूडेंट मेरे को बोलता है सर गलत हो रहा है आंसर, ब्रैकेट के अंदर रखना, नहीं तो आप लोग बहुत डांट खाओगे मेरे से। दोनों मिला के कितना इंटरेस्ट अर्न कर रहा है, 3620, ठीक है। अब करो कैलकुलेशन इसका, तो क्या होगा 20p, क्योंकि 100 तो उसके साथ मल्टीप्लाई मैं कर दूंगा डायरेक्ट लास्ट क्वेश्चन की तरह, प्लस 12 इंटू 2 होता है 24, तो ये आ जाएगा आपका 396000। आप लोग अगर कैलकुलेटर से करके देख लेना, ठीक है। I hope मेरा कैलकुलेशन सही हुआ है। -4p और उधर आएगा, मतलब ये उस साइड में जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। छोड़ो एक स्टेप करके ही दिखा देता हूँ, आप लोग भी क्या याद रखोगे। उस साइड में जाएगा तो आ गया माइनस, ठीक है, ये प्लस 2 0 0 0, ठीक है। 4p is equal to आपका आएगा -34, ये गंदा हैंडराइटिंग है मेरा, ठीक है, माइनस माइनस हो गया प्लस, तो 4 is equal to आपका आएगा, कैलकुलेट करोगे तो 8500, ठीक है, सॉरी 4 is equal to क्या बोल रहा, P is equal to आएगा क्योंकि 34,000 डिवाइड बाई 4 क्या होता है 85, सॉरी 8500, ठीक है। तो ये आ गया आपका P का वैल्यू, मतलब पहले वाले का। ए स्कीम में कितना इन्वेस्ट किया था मिस्टर सेन ने, ए स्कीम में, स्कीम ए में मिस्टर सेन ने कितना इन्वेस्ट किया था, रुपीज 8500। बट हमें क्या पूछा है, स्कीम ए पूछा है नहीं, कि क्या पूछा है, स्कीम बी पूछा है, तो बी का कर लेते हैं, बी का निकाल लेते हैं। क्या करेंगे, 16500 माइनस 8500, ठीक है, तो आपका आ जाएगा 8000। तो आप कितना अमाउंट इन्वेस्ट किया था स्कीम बी में, रुपीज 8000। तो हमारा आंसर क्या हो गया, 8000। अगर ए के लिए बोलता निकल गया, बी के लिए भी बोलता निकल गया। अब एक चीज मैं आपको बोलना चाहता हूं, अगर क्वेश्चन में कोई एक निकालने बोलेगा, ए या बी, ठीक है, अगर आपको मान लीजिए, मैं इधर आपको करके नहीं दिखाएगा क्योंकि मैं बोलूंगा इसीलिए, अगर आपको क्वेश्चन में दिया रहता है बी स्कीम, ठीक है, कैलकुलेशन जल्दी करना है ना, तो क्या करना है, बी को पी मानना है और ए को ये मान लेना है, ठीक है, तब जाके बी को पी मानना है और ए को ये मान लेना है, कैलकुलेशन सेम ही होगा। इधर क्या आएगा, 16,500 माइनस पी इंटू 10 इंटू 2, इधर क्या आएगा पी इंटू 12 इंटू 2, ठीक है, सब कुछ सेम रखना है, हमेशा याद रखना। अगर कोई भी सिंगल स्कीम ए या स्कीम बी में से अगर स्कीम बी निकालने देता है तो हमेशा उसको पी निकालना है, क्योंकि हमें आफ्टर कैलकुलेशन क्या निकलता है, पी का वैल्यू, तो हमारे लिए जल्दी हो जाएगा। मैं आपको ये करके दिखाया और ये बोलने के लिए नहीं तो मैं अगर चाहता तो बी का वैल्यू मैं पी ले लेता, ए का वैल्यू मैं 6500 माइनस पी ले लेता, ठीक है, आंसर आपका यही आता। I hope को समझ में आ गया तो मैंने क्या बोला, ठीक है, क्लियर, ओके। नीचे कमेंट कर दो कैसा लगा लेक्चर, और लास्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं अच्छा लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। A lent rupees 5,000 to B for 2 years and 3,000 to C for 4 years on simple interest at the same rate of interest and received 2,000 in all from both as interest. The rate of interest per annum is. Same question है जो मतलब पहला वाला क्वेश्चन था, दूसरा वाला क्वेश्चन था, सेम क्वेश्चन है आज का। I hope कि आप लोग ये वाला क्वेश्चन कर सकते हैं, फिर भी मैं करके दिखा देता हूँ। तो क्या बोला है, ए ने क्या किया है, ए ने लेंड किया है बी को, कितना दिया है पैसा, 5000, 2 साल के लिए दिया है। और एक चीज क्या बोला है, SIMPLE INTEREST में दिया और सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट में दिया, ठीक है। तो बोला है रेट सेम है। और ए ने क्या किया, सिमिलरली सी को भी पैसा दिया है, कितना पैसा दिया है, 3000 रुपया दिया है। कितने साल के लिए, इसको दिया है 2 साल के लिए, ठीक है, इसको दिया है 4 साल के लिए, ठीक है। और दोनों मिला के कितना इंटरेस्ट उसको मिला है, मतलब इंटरेस्ट मतलब कौन सा इंटरेस्ट मिला है, SIMPLE INTEREST कितना मिला है दोनों को मिला के 2200, ठीक है। तो हमें क्या पूछा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ठीक है। तो सिंपल दोनों को प्लस करेंगे is equal 2200 कर देंगे, हो जाएगा। तो पहले वाले के केस में क्या है, दोनों केस में क्या बोला है, रेट सेम है, ठीक है। क्या बोला है, the same rate of interest, ये मैं ढूंढ रहा था कहाँ पे सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट, दोनों केस में रेट सेम है। तो 500 इंटू are into T क्या है, पहले केस में 2 ईयर्स बाई 100 प्लस दूसरे केस में क्या है 3000 5000, सॉरी 500 गलती से बोल दिया था, 3000 इंटू are into T क्या है 4 by 100 is equal to 2200, ठीक है। 0 0 cancel out, 0 0 cancel out, 0 0 cancel out, 0 0 cancel out. तो 2 इंटू 50 क्या होता है, 100, 100 are plus 3 into 4 कितना होता है, बोलो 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 जल्दी बोलो, ठीक है, 220 R is equal to 2200। तो are is equal to क्या हो जाएगा, 0 0 कैंसिल आउट 10, ठीक है। तो rate of interest per annum क्या हो गया, आर क्या हो गया, आर हो गया आपका 10% पर एनम, ठीक है। I hope ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, आज का लेक्चर ही आपको समझ में आ गया होगा मेरे को लगता है, क्योंकि कोई भी टीचर आप दिखा दो कि एक टाइप के ऊपर इतना इतना सम्स कराएगा। मैं अपना प्रॉमिस निभा रहा हूँ, मैं बोला था आपको बुक्स टच करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, जितना बुक्स है सब मतलब सब बुक को मैं रिसर्च करके अच्छे अच्छे सम्स निकाल के आपको सिखा रहा हूँ, ताकि एग्जाम के टाइम में आपको कोई भी सम में दिक्कत ना हो। इसके लिए आपको मेरा एक मदद करना है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल को दबाना है, प्लीज़ शेयर करना है, एक तो लाइक बनता है प्लीज़। और कोई भी डाउट है कमेंट करो, टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर जाओ, मैसेज करो व्हाट्सएप में, जो चाहे करो, आपका ही चैनल है, ठीक है। तो चलिए friends, bye, have a nice day.